नमस्कार। जानेंगे इस कारोबारी सप्ताह मेजर नॉन एग्री कमोडिटीज़ यानी प्रेशियस मेटल्स, base metals और एनर्जी कॉम्प्लेक्स में क्या रुख देखने मिलेगा। तो शुरुआत गोल्ड और सिल्वर से करते हैं। काफ़ी उथल पुथल भरा जो एक हफ्ता था वो हमने देखा, क्योंकि काफ़ी मेजर इवेंट हुए हैं इस हफ्ते में, जहां पर एक तरफ हमने आरबीआई की एक इंटरेस्ट रेट हाइक देखी है, जहां पर एक्सपेक्टेड नहीं था कि अचानक से आरबीआई जो है, जो इंडिया की सेंट्रल बैंक है, वो 40 बेसिस पॉइंट से इंटरेस्ट रेट हाइक कर देंगे, यानी ब्याज दरें दरें जो हैं वो बढ़ा देंगे। वहीं पर उसी दिन हमने यानी 4 मई को देखा कि फेड की बैठक थी, जो पहले से ही काफ़ी जानकार जानते थे या निवेशक जानते थे कि ये मीटिंग है और उसमें 50 बेसिस पॉइंट्स यानी आधी फीसदी की एक ब्याज दरें जो हैं वो बढ़ने वाली हैं। तो इन दोनों चीज़ों का असर हमने भारतीय बाज़ारों पर, अंतर्राष्ट्रीय बाज़ारों पर आते हुए देखा। उसमें gold silver भी शामिल थे और हमने देखा कि गोल्ड में काफ़ी उठापटक देखने मिली। जो दायरा था वो पचास हज़ार छः सौ से लेकर इक्यावन हज़ार आठ सौ के बीच का था। आ, लेकिन एक ज़रूर चीज़ कहना चाहूँगा कि 1920 डॉलर की जो एक रेजिस्टेंस की बात की थी वो फ़िलहाल मार्केट निकाल नहीं पाया है। स्पॉट गोल्ड जो है वहाँ पर एक या दो बार रेजिस्टेंस लेकर गिरावट का रुख दिखा रहा है। तो मैं यही आगे भी बोलना चाहूँगा कि शॉर्ट टू मीडियम टर्म ऐसा लगता है कि जब तक एटलीस्ट 1920 डॉलर यानी बावन हज़ार का स्तर भारतीय बाज़ारों में गोल्ड नहीं निकाल पाएगा, तब तक उछाल पे बिकवाली की जा सकती है, यानी सेल ऑन रैलीज किया जा सकता है। अपसाइड जो होगा लिमिटेड है। फ़िलहाल अठारह सौ बयासी के करीब की क्लोजिंग आई है स्पॉट गोल्ड में। हालांकि थोड़ी बहुत मदद जो हमने रुपए में गिरावट देखी है वहाँ से देखने मिली है। रुपया जो है अपने रिकॉर्ड लो पे हफ्ते का क्लोजिंग देने में कामयाब हुआ है। यहाँ पर हमने देखा कि 76.95 के करीब की क्लोजिंग हमने स्पॉट रुपी में जो है वो आते हुए देखी है। तो फ़िलहाल ये एक चीज़ है जो गोल्ड को यानी भारतीय बाज़ार में जो डोमेस्टिक गोल्ड प्राइसेस हैं, एम सी एक्स पर जो ट्रेड होता है या स्पॉट गोल्ड जो है भारतीय बाज़ारों में, उन्हें जो है रुपया फ़िलहाल हेल्प कर पा रहा है। लेकिन अंतर्राष्ट्रीय बाज़ार में जहां पर डॉलर काफ़ी स्ट्रॉन्ग है और एक सौ तीन सत्तर के आसपास की क्लोजिंग आई है डॉलर इंडेक्स में, ये एक चीज़ है जो अंतर्राष्ट्रीय बाज़ारों में स्पॉट गोल्ड को ऊपरी स्तरों पे प्रेशराइज कर रही है। तो एक खिंचाव हमें देखने मिल रहा है जहां पर एक तरफ रुपया डोमेस्टिक प्राइसेस को सपोर्ट कर पाएगा, वहीं पर अंतर्राष्ट्रीय बाज़ार में जो गोल्ड है उसमें दबाव बना रहेगा। एक व्यू अगर लेके चला जाए तो मैं यही फिर भी दोहराना चाहूँगा कि 1920 डॉलर के नीचे फ़िलहाल जो इमीडिएट टारगेट है वो 1850 का हो सकता है, यानी हमें करंट लेवल से और गिरावट देखने मिल सकती है। हो सकता है कि हम पचास हज़ार तीन सौ से 200 तक के स्तर आने वाले हफ्ते में देखें, तो सेल ऑन रैलीज़ की एक रणनीति अपनाई जा सकती है। वहीं पर हमने चांदी को भी देखा कि तेईस हज़ार, तेईस डॉलर के ऊपर ज़्यादा सस्टेन नहीं हो पाई है। हमने भारतीय बाज़ारों में देखा है कि चौंसठ हज़ार से चौंसठ हज़ार पाँच सौ के बीच आकर एक रैली के बाद बड़ा सा एक फॉल देखने मिला है और बासठ हज़ार पाँच सौ के करीब की क्लोजिंग प्राइजेस ने दी है। आने वाले हफ्ते में इमीडिएट तौर पर 63,100 और उसके बाद 63,800 का एक लेवल रहेगा जहां पर बाज़ार को रेजिस्टेंस मिलेगा और हो सकता है हम डाउनसाइड में जो जुलाई वायदा है वहां पर करीबन बासठ हज़ार के लेवल दोबारा आते हुए देखें। तो सेल ऑन रैलीज़ की ही रणनीति यहाँ पर भी अपनानी चाहिए और वो फ़ायदे का सौदा हो सकता है। वहीं पर अगर एनर्जी कॉम्प्लेक्स की बात करें तो एक बड़ी डेवलपमेंट ये हुई कि यूरो जोन है जहाँ पर एक 28 देशों का जो एक, एक समूह है, वहाँ पर उन्होंने डिसाइड किया कि रशिया के ऊपर जो उनकी एनर्जी डिपेंडेंस है, यानी रूस से जो नेचुरल गैस या क्रूड इंपोर्ट किया जाता है उसे काफ़ी हद तक रेस्ट्रिक्ट किया जा, जाएगा या बंद किया जाएगा। हालांकि उसमें कुछ महीने लग सकते हैं, लेकिन एक, एक रिजॉल्व ज़रूर दिखा जिसके चलते हमने कच्चे तेल को 110 डॉलर के करीब की क्लोजिंग आते हुए देखी है डब्ल्यू टी I crude में, और वहीं भारतीय बाज़ारों में भी लगभग एक महीने की ऊंचाई पे यानी 8,400 के ऊपर की क्लोजिंग हमने पिछले हफ्ते आते हुए देखी। आने वाले हफ्ते में भी ये चीज़ ज़रूर जो है भारतीय मार्केट्स में क्रूड को सपोर्ट करती रहेगी। अंतर्राष्ट्रीय बाज़ार में भी हम देखेंगे कि 102 से 103 डॉलर के ऊपर W T I crude trade कर पाएगा, यानी डिप्स ज़रूर देखने मिलेगी क्योंकि जब डॉलर इंडेक्स में रैली आती है, डॉलर अंतर्राष्ट्रीय बाज़ार में बढ़ता है तो कमोडिटीज़ में इन जनरल एक गिरावट का रुझान देखने मिलता है। लेकिन क्योंकि कच्चे तेल के फंडामेंटल्स फ़िलहाल ऊपर की तरफ पॉइंट कर रहे हैं प्राइजेस के लिए, तो ये एक चीज़ है जो निचले स्तरों से हम देखेंगे कि उठापट्टा या वॉलेटिलिटी के बावजूद जो एक जनरल टेंडेंसी रहेगी वो ऊपर की तरफ रुख की होगी। इमीडिएट तौर पर 8600 का एक लेवल है जो हमें देखने मिल सकता है। हालांकि पिछले हफ्ते भी जो हमने तेज़ी के डिस्कस किए थे वो टारगेट फ़िलहाल ख़त्म हुए हैं, लेकिन उसके ऊपर बिल्ड करते हुए मैं कहूँगा कि 8000 के ऊपर जब तक प्राइजेस टिकी हुई हैं तब तक इमीडिएट तौर पर डिप पे बाइंग की जा सकती है। 8600 का लक्ष्य होगा इमीडिएट, और अपसाइड उसके बाद 8900 से 8950 यानी 9000 के काफ़ी करीब प्राइजेस जाने की पूरी पूरी संभावना बनी हुई है। अगर हम डब्ल्यू टी I crude की बात करें तो 116 से 117 डॉलर तक पॉसिबिलिटी दिखाई दे रही है कि अंतर्राष्ट्रीय बाज़ार में कच्चा तेल जा पाएगा। वहीं पर नेचुरल गैस की बात करें तो 660 का जो लेवल था वो हासिल हो गया, 690 तक के भी हाई हमने बनते हुए देखे। हालांकि जो हफ्ते का क्लोज था वो 630 के करीब दी है, आ, के, के नीचे दी है। इनफैक्ट बाज़ार ने 623 के क्लोज हैं। तो ऐसा लगता है कि फ़िलहाल ये जो गिरावट है इनिशियल तौर पे जारी रहेगी, लेकिन 600 से 605 के करीब एक अच्छा सपोर्ट बनता है और उसके नीचे 575 का एक पोजिशनल सपोर्ट है। जब तक ये दो स्तर जो बाज़ार है वो होल्ड कर पा रहा है तब तक अब भी डिप पे बाइंग अट्रैक्ट होती रहेगी और एक पॉसिबिलिटी ज़रूर है कि 660 और उसके बाद 690 किस तरह हमें दोबारा दिखाई दे सकते हैं। तो मैं समझता हूँ कि इनिशियली जो गिरावट हमें आने वाले दिनों में दिखाई दे, जब तक 575 के नीचे क्लोजिंग नहीं आती तब तक बाय ऑन डिप किया जा सकता है। और जो हमने ऑल टाइम हाइज आते हुए देखे 690 के ऊपर के, वो दोबारा रिपीट होने की संभावना बनी हुई है। वहीं पर हमने एम सिक्स कॉपर में और जिंक में खास करके base metals कॉम्प्लेक्स में बड़ी गिरावट देखी। तो जो पिछले हफ्ते के हमारे व्यूज़ थे कहीं ना कहीं 760 का एक स्तर था, उसके नीचे 740 का था। ये दोनों ही लेवल आ, मुझे लगता है 760 तो हासिल हुआ है और 740 पेंडिंग है। तो अब भी सेवन फोर्टी का एक व्यू लेके चला जा सकता है। हमें रैलीज देखने मिलेगी, लेकिन जब तक सात सौ पचासी के नीचे प्राइजेस टिकी हुई हैं तब तक सेल ऑन रैलीज यानी उछाल पे बिकवाली की सलाह देना चाहूँगा। डाउन साइड में 740 के लक्ष्य के लिए। इस लक्ष्य को आने के लिए हो सकता है हमें दो से तीन हफ्तों का समय लगे, लेकिन ओवरऑल एक जो बायस रहेगा या एक टेंडेंसी रहेगी प्राइजेस की वो नीचे की तरफ जाने की रहेगी। वहीं पर जिंक में भी हमें करेक्शन की पॉसिबिलिटी दिखाई दे रही है। तीन सौ पचास के नीचे जब से प्राइजेस गई हैं काफ़ी भारी बिकवाली हमें देखने मिली है। 322 से 23 के करीब फ़िलहाल सपोर्ट ले पा रही हैं, लेकिन मुझे लगता है कि 338 से 340 का एक बड़ा रेजिस्टेंस है, यानी जो भी उछाल देखने मिले 332 या 333 तक वहाँ पर दोबारा बिकवाली कर सकते हैं। इमीडिएट तौर पर 318 का व्यू होगा, लेकिन पोजिशनली मुझे लगता है 306 से 307 तक जाने की पूरी संभावना बनी हुई है जहाँ तक जिंक का सवाल है। आ, क्योंकि हमने ऑल टाइम हाई से लगातार एक फॉल आते हुए देखा है, तो ये पहली बड़ी गिरावट मैं कहूँगा जो पिछले काफ़ी महीनों में हमने एम सिक्स जिंक में देखी है। इसके पीछे शंघाई में, बीजिंग में जो लॉकडाउन है, काफ़ी बड़े शहर हैं, वहाँ पर मैन्युफैक्चरिंग हो या सर्विसेज हो, दोनों पे ही हिट आया है और इस वजह से कॉपर की डिमांड जो है फ़िलहाल जो है कमज़ोर है। साथ ही साथ हम देख रहे हैं कि क्योंकि ब्याज दरें यूएस में काफ़ी तेज़ी से बढ़ने की उम्मीद है, इससे डॉलर बढ़ रहा है और जैसे मैंने पहले भी बताया कि जब डॉलर बढ़ता है तो जनरली कमोडिटीज़ में, चाहे वो base metals हो, प्रेशियस हो या फिर एनर्जी कॉम्प्लेक्स भी हो, उनमें प्रेशर ज़रूर आता है। आ, लेकिन फ़िलहाल जो प्रेशर है कॉपर और जिंक में और बाकी base metals में अब दोनों तरफा प्रेशर है, यानी चीन में जो डेवलपमेंट्स हो रही हैं और जो यूएस में हो रही हैं, दोनों की तरफ से हो रहा है।
तो ये था एक जायज़ा कि आने वाले कुछ दिनों में जो नॉन एग्री कमोडिटीज़ है वहाँ पर क्या रुख देखने मिलेगा। धन्यवाद।